क्या किसी राज्य में एक साथ दो मुख्यमंत्री हो सकते हैं? जाहिर सी बात है आप कहेंगे कि नहीं। संवैधानिक रूप से भी एक राज्य में एक समय में एक ही मुख्यमंत्री हो सकता है, लेकिन अपने देश में एक बार ऐसा भी हुआ है जब एक सूबे में एक साथ दो लोग मुख्यमंत्री पद पर आसीन थे, वो भी देश के सबसे बड़े सूबे यानी उत्तर प्रदेश में। ज़्यादा पुरानी बात भी नहीं है, सिर्फ तेईस साल पुराना वाकया है। तो चलिए शुरू से आपको बताते हैं। ये उन्नीस सौ अट्ठानवे का साल था और फरवरी का महीना था। देश में बारहवीं लोकसभा के लिए चुनाव चल रहे थे और सभी पार्टियां चुनाव प्रचार में लगी थीं, लेकिन एक आदमी अपनी मुहिम में लगा हुआ था। वो संवैधानिक पद पर बैठे-बैठे खुद सियासी शतरंज की बिसात पर प्यादा बन रहा था, वो भी उसी शहर में जहां से भंग लोकसभा में विपक्ष के नेता रहे अटल बिहारी वाजपेयी फिल्म निर्देशक मुजफ्फर अली के खिलाफ चुनावी मैदान पे ताल ठोक रहे थे। संवैधानिक पद पर बैठे उस आदमी का नाम था Romesh Bhandari. भंडारी उस वक्त उत्तर प्रदेश के राज्यपाल थे और लखनऊ का विशाल राजभवन उनका आशियाना हुआ करता था। उत्तर प्रदेश की कई सीटों पर चुनाव हो चुका था, जबकि कई सीटों पर बाईस फरवरी को वोटिंग होनी थी। बाईस फरवरी को होने वाली वोटिंग में UP के कई बड़े नामों मसलन लखनऊ से अटल बिहारी वाजपेयी और मुजफ्फर अली, संभल से तत्कालीन रक्षा मंत्री Mulayam singh यादव, बागपत से भारतीय किसान कामगार पार्टी के अजीत सिंह की सियासी किस्मत का फैसला होना था। लेकिन असल सियासत तो एक दिन पहले लखनऊ में हो रही थी। उस दिन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Kalyan singh चुनाव प्रचार के सिलसिले में गोरखपुर में थे, जबकि प्रदेश भाजपा अध्यक्ष राजनाथ सिंह लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लोकसभा चुनाव में भाजपा की बड़ी जीत का दावा कर रहे थे। लेकिन उसी दरमियान एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में प्रेस के मुखातिब थी बसपा की उपाध्यक्ष Mayawati. Mayawati पत्रकारों के सामने दावा कर रही थी, मेरे संसदीय क्षेत्र अकबरपुर का चुनाव हो चुका है और अब मैं अपना पूरा ध्यान Kalyan singh सरकार के खात्मे पर लगाऊंगी, जिसने पांच महीने पहले मेरी पार्टी को गलत तरीके से तोड़कर अपना बहुमत हासिल किया है। इसके बाद लगभग दो बजे Mayawati अपनी पार्टी बसपा के विधायकों, अजीत सिंह की किसान कामगार पार्टी के विधायकों, जनता दल के विधायकों और सरकार का समर्थन कर रहे loktantrik congress के विधायकों के साथ राजभवन चली गईं। राजभवन पहुंचकर उन्होंने Kalyan singh सरकार के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर और loktantrik congress के विधायक Jagdambika Pal को आगे कर दिया और राज्यपाल Romesh Bhandari से कहा, इन्हें यहां उपस्थित सभी दलों के विधायकों का समर्थन प्राप्त है, इसलिए आप Kalyan singh सरकार को बर्खास्त कर इन्हें मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलवाइए। इसके थोड़ी देर बाद रक्षा मंत्री और सपा सुप्रीमो Mulayam singh यादव का भी बयान आ गया कि हमारी पार्टी ने भी Jagdambika Pal का समर्थन करने का फैसला किया है। थोड़ी देर बाद उनकी पार्टी की ओर से पाल के समर्थन की चिट्ठी राजभवन पहुंच भी गई।
इधर गोरखपुर में जैसे ही ये खबर मुख्यमंत्री Kalyan singh को मिली, तब वे आनन फानन में लखनऊ पहुंचे और सीधे राजभवन पहुंचे। राजभवन पहुंचकर उन्होंने राज्यपाल Romesh Bhandari से बहुमत सिद्ध करने का समय देने को कहा। उन्होंने बोमई केस में Supreme court की संविधान पीठ के जजमेंट का हवाला भी दिया, जिसमें Supreme court ने कहा था कि बहुमत का फैसला सदन में ही होगा। लेकिन भंडारी ने Kalyan singh की इस मांग को अनसुना कर दिया। फिर 21 फरवरी की रात दस बजकर सोलह मिनट पर वो हुआ जिसकी कल्पना भी किसी ने नहीं की थी। Kalyan singh सरकार को बर्खास्त कर दिया गया और Jagdambika Pal को आनन फानन में UP के मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलवा दी गई। उनके साथ साथ चार और मंत्रियों Naresh Agarwal, राजाराम पांडे, बच्चा पाठक और हरिशंकर तिवारी को भी मंत्री बनाया गया। loktantrik congress के अध्यक्ष और Kalyan singh सरकार में बिजली मंत्री रहे Naresh Agarwal को उप मुख्यमंत्री अपॉइंट किया गया। इस पूरे ऑपरेशन के दरमियान राजभवन से लेकर शपथ लेने वाले लोग इतनी हड़बड़ी में थे कि शपथ ग्रहण के बाद रस्मी तौर पर होने वाला राष्ट्रगान भी नहीं हुआ। राजभवन में हुई महज 10 मिनट की कार्यवाही में देश के सबसे बड़े सूबे का निजाम बदल गया था। 22 फरवरी 1998 को लखनऊ समेत UP के कई संसदीय क्षेत्रों की में वोटिंग हो रही थी। अटल बिहारी वाजपेयी ने भी लखनऊ में अपना वोट डाला, लेकिन वोट डालने के बाद स्टेट गेस्ट हाउस में वे राज्यपाल Romesh Bhandari के खिलाफ आमरण अनशन पर बैठ गए। उधर दिल्ली में राष्ट्रपति के आर नारायणन ने प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल को पत्र लिखकर लखनऊ के घटनाक्रम और उसमें Romesh Bhandari की भूमिका पर असंतोष जाहिर किया। लेकिन असल ड्रामा तो लखनऊ के सचिवालय में हो रहा था। सुबह सुबह सचिवालय में स्थित मुख्यमंत्री के चैम्बर में Jagdambika Pal जाकर जम गए। वहीं दूसरी तरफ बर्खास्त मुख्यमंत्री Kalyan singh भी सचिवालय पहुंच गए, लेकिन उनके सचिवालय पहुंचने का कोई फायदा नहीं था, क्योंकि उस वक्त संवैधानिक रूप से Jagdambika Pal ही मुख्यमंत्री थे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि Kalyan singh कैंप ने हार मान ली थी। उन्हें अभी भी एक रास्ता दिख रहा था और वो रास्ता था न्यायपालिका का रास्ता। 22 फरवरी को ही Kalyan singh सरकार में मंत्री रहे Narendra singh gaud ने Allahabad high court में याचिका दाखिल कर मांग की कि राज्यपाल Romesh Bhandari के एक्शन को असंवैधानिक करार दिया जाए और Kalyan singh सरकार को बहाल कर दिया जाए। उनकी याचिका पर 23 फरवरी को Allahabad high court ने Jagdambika Pal की सरकार को अवैध करार दे दिया और साथ ही Kalyan singh सरकार को बहाल करने का आदेश भी दे दिया। हाईकोर्ट के इस आदेश के साथ ही अटल बिहारी वाजपेयी ने अपना अनशन समाप्त कर दिया, लेकिन इतने भर से Kalyan singh को वापस मुख्यमंत्री की कुर्सी नहीं मिलनी थी, क्योंकि अब हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ Supreme court जाने की बारी थी Jagdambika Pal की। वे Supreme court गए भी, लेकिन इसी दरमियान उन्हें एक बड़ा झटका लग चुका था। उप मुख्यमंत्री Naresh Agarwal और मंत्री हरिशंकर तिवारी समेत loktantrik congress के अधिकांश विधायक वापस Kalyan singh कैंप में लौट चुके थे। मुख्यमंत्री Jagdambika Pal की तो हालत ऐसी हो गई थी कि सचिवालय भवन में सीएम की कुर्सी पर बैठे होने के बावजूद उन्हें पानी मांगने पर एक घंटे बाद पानी का गिलास मुहैया करवाया जाता था। साथ ही नाश्ता मांगने पर दोबारा पानी का ग्लास सामने रख दिया जाता था। दरअसल 23 फरवरी को हाईकोर्ट का फैसला आने के बाद सचिवालय का एक अदना कर्मचारी भी उन्हें सीएम मानने को तैयार नहीं था। 23 फरवरी की शाम एक दफा ऐसा भी हुआ कि जब Jagdambika Pal ने सचिवालय के स्टाफ से नाश्ता मांगा तो उन्हें बहुत थोड़ा सा बिस्कुट वगैरह मुहैया करवाया गया और जब पाल ने इस पर सवाल किए तो उनके स्टाफ ने कहा, साहब Kalyan singh का जो नाश्ता बचा था वही आपको दिया हूं। तो ये हालत हो गई थी मुख्यमंत्री Jagdambika Pal की। लेकिन खैर 24 मार्च को उनकी याचिका पर Supreme court में सुनवाई हुई। Supreme court के सामने भी अजीब स्थिति थी। एक तरफ राज्य के संवैधानिक प्रमुख यानी राज्यपाल का फैसला तो दूसरी तरफ हाई कोर्ट का जजमेंट, दोनों एक दूसरे के विरोधाभासी। ऐसे में Supreme court ने संविधान के कस्टोडियन की अपनी भूमिका का निर्वाह करते हुए बीच का रास्ता निकाला और कहा, अगले 48 घंटे के भीतर विधानसभा में कैमरे की निगरानी में कंपोजिट फ्लोर टेस्ट होगा और उसमें जो जीतेगा उसे मुख्यमंत्री माना जाएगा। तब तक के लिए दोनों Jagdambika Pal और Kalyan singh के साथ मुख्यमंत्री जैसा व्यवहार किया जाएगा, लेकिन कोई भी नीतिगत फैसला कंपोजिट फ्लोर टेस्ट के बाद ही होगा। कंपोजिट फ्लोर टेस्ट का मतलब यह है कि दोनों मुख्यमंत्री एक साथ विश्वास प्रस्ताव रखेंगे और उस पर एक साथ वोटिंग होगी। वोटिंग जिसके साथ ज्यादा विधायक होंगे उसे वोटिंग का नतीजा घोषित होने के समय से मुख्यमंत्री मान लिया जाएगा, जबकि हारने वाले के मुख्यमंत्री पद पर दावेदारी वोटिंग के नतीजे के साथ ही खारिज हो जाएगी। 26 मई की सुबह विधानसभा में कंपोजिट फ्लोर टेस्ट की प्रक्रिया शुरू हुई। देश विदेश की मीडिया की मौजूदगी में विधानसभा की कार्यवाही शुरू हुई। Supreme court के आदेशानुसार 16 कैमरे लगाए गए थे और बेहद शांतिपूर्वक तरीके से कार्यवाही चल रही थी। लेकिन सबसे मजेदार सीन तो विधानसभा के अंदर की सीटिंग अरेंजमेंट का था। विधानसभा अध्यक्ष केसरीनाथ त्रिपाठी के दोनों तरफ दो कुर्सियां लगाई गई थी और उन पर दोनों मुख्यमंत्रियों को बिठाया गया था। शाम के वक्त 425 सदस्यों की विधानसभा में जब कंपोजिट फ्लोर टेस्ट का नतीजा आया तब मुख्यमंत्री पद पर Jagdambika Pal की दावेदारी खत्म हो चुकी थी। 225 विधायकों ने Kalyan singh के पक्ष में जबकि एक सौ छियानवे विधायकों ने Jagdambika Pal के पक्ष में वोट किया था। विधानसभा की कुछ सीटें खाली थी। बसपा के सदस्यों ने जब अपनी पार्टी के कुछ विधायकों को गलत तरीके से तोड़े जाने का आरोप लगाकर और उनके वोट रद्द करने की मांग की, तब अध्यक्ष केसरीनाथ त्रिपाठी ने 12 बसपा विधायकों के वोट रद्द कर दिए। लेकिन तब भी Kalyan singh के पक्ष में 213 विधायक थे, जो Jagdambika Pal के समर्थक विधायकों की, की कुल संख्या से तब भी ज्यादा थे। इस प्रकार न्यायालय के हस्तक्षेप से पूरे 5 दिन चले इस घटनाक्रम का पटाक्षेप हुआ था। इस घटनाक्रम के कुछ ही हफ्तों के बाद लोकसभा चुनाव का नतीजा आ गया। इस चुनाव में किसी को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला था, लेकिन भाजपा अपने सहयोगी दलों के साथ बहुमत के काफी करीब पहुंच गई थी। 16 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को राष्ट्रपति के आर नारायणन ने भाजपा नेता अटल बिहारी वाजपेयी को सरकार बनाने का निमंत्रण दे दिया और उधर लखनऊ में राज्यपाल Romesh Bhandari ने दीवार पर लिखी इबारत को बांटने में तनिक भी देर नहीं की और उसी शाम अपने पद से इस्तीफा दे दिया। उन्हें लग गया था कि अब तो भाजपा सरकार उन्हें राज्यपाल पद से हटाएगी ही, इसलिए बेहतर है कि पहले ही कुर्सी से हट लिया जाए। इस पूरे घटनाक्रम पर हमने बात की बीबीसी के लखनऊ संवाददाता रहे रामदत्त त्रिपाठी से। रामदत्त त्रिपाठी के अनुसार उस वक्त रक्षा मंत्री रहे Mulayam singh यादव मैनपुरी की अपनी सीट छोड़कर संभल से चुनाव लड़ रहे थे, जहां उनका मुकाबला भाजपा के मजबूत माने जाने कैंडिडेट डीपी यादव से हो रहा था। 22 फरवरी को वहां चुनाव होना था और वे बेहद कड़े मुकाबले में फंसे थे, इसलिए वे नहीं चाहते थे कि प्रदेश में Kalyan singh की भाजपा सरकार रहते वहां चुनाव हो। रही बात Mayawati की, तो उनकी Kalyan singh से खुन्नस स्वाभाविक थी। पांच महीने पहले ही उनकी पार्टी बसपा को तोड़कर Kalyan singh ने अपना बहुमत साबित किया था। वैसे इस पूरे मामले पर Romesh Bhandari ने अपनी किताब में काफी कुछ लिखा है। रामदत्त त्रिपाठी के कहने पर हमने Romesh Bhandari की किताब as I saw it my days in Uttar Pradesh Raj Bhavan के पन्ने उघाड़े। इसमें उन्होंने लिखा है, उस मामले में मैं क्या करता, मेरे सामने जो दस्तावेज पेश किए गए मैंने उन पर भरोसा कर उनके मुताबिक काम किया। Jagdambika Pal मामले में सबसे होशियार आदमी Naresh Agarwal थे। उनके बारे में कहा जाता है कि उनके पिताजी हरदोई से कांग्रेस के कैंडिडेट थे और उन्होंने अपने बेटे नरेश को पार्टी सिंबल के लिए पार्टी आलाकमान के पास भेजा। तब नरेश ने आलाकमान के पास जाकर कहा था कि मेरे पिता गंभीर रूप से बीमार हैं, इसलिए उन्होंने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है और मुझसे चुनाव लड़ने को कहा है, इसलिए मेरे नाम पर सिंबल इश्यू कर दिया जाए। जब तक ये बात उनके पिता को पता चलती तब तक Naresh Agarwal नामांकन दाखिल कर चुके थे। इसलिए जो आदमी अपने पिता का ना हुआ वो Jagdambika Pal का ही क्यों होगा, किसी का नहीं हो सकता था। पाल की सरकार Naresh Agarwal के पाला बदलने से ही गिरी थी। आखिर में बात Jagdambika Pal की, कहते हैं ना कि समय बहुत बलवान होता है। आज Jagdambika Pal उसी भारतीय जनता पार्टी में है जिसकी सरकार गिराकर वे मुख्यमंत्री बने थे। पिछले दो चुनावों से वे उत्तर प्रदेश की डुमरियागंज लोकसभा सीट से भाजपा सांसद हैं। आपके लिए किस्सा लाए थे हमारे साथी अभिषेक। देखते रहिए The Lallantop.
फेसबुक पर क्या फैला, ट्विटर पर कौन हुआ ट्रोल, यूट्यूब की ट्रेंडिंग से लेकर इंस्टा के सब झोल, सोशल मीडिया की हर उठापटक एक जगह। सोशल लिस्ट सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे The Lallantop पर।